क्या आप बिना बैंक जाए अपना हर बैंकिंग काम घर बैठे करना चाहते हैं? चाहे बिल पे करना हो, ट्रांजैक्शन करना हो या अकाउंट बैलेंस चेक करना हो, स्टेटमेंट निकालना हो, sbi internet banking आपके सारे काम मिनटों में कर सकती है। लेकिन क्या आप जानते हैं इसे कैसे चालू किया जाता है? आज के इस वीडियो में हम बताएंगे कि आप sbi internet banking को कैसे चालू कर सकते हैं, वो भी बिना किसी झंझट के। वीडियो को अंत तक देखें। अगर आप वीडियो को अंत तक देखते हैं तो आप आसानी से sbi internet banking चालू करना सीख जाएंगे। तो चलिए अब हम आपको बताते हैं sbi internet banking चालू करने का पूरा प्रोसेस। सबसे पहले आपको कोई भी ब्राउज़र ओपन करना है और सर्च बार में टाइप करना है sbi net banking. Type करने के बाद सर्च करना है। उसके बाद सबसे ऊपर वाले लिंक पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको कुछ इस तरह का पेज दिखाई देगा। अगर आप डायरेक्ट इसी पेज पर आना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा हूँ। लिंक पर क्लिक करके आप डायरेक्ट इसी पेज पर आ सकते हैं। इस पेज पर आने के बाद कंटिन्यू टू लॉगिन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप कंटिन्यू टू लॉगिन पर क्लिक करेंगे नेक्स्ट पेज आएगा। इस पेज के नीचे आना है। जब आप इस पेज के नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखने को मिलेगा new user register here activate, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही नेक्स्ट पेज आएगा। इस पेज में न्यू यूजर Registration देखने को मिलेगा। आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही न्यू यूजर Registration का पेज खुलकर आएगा। यहाँ पर अकाउंट नंबर डालना है। यहाँ पर सी I F number डालना है। सी I F number आपको पासबुक पर मिल जाएगा। यहाँ पर ब्रांच कोड डालना है। ब्रांच कोड भी आपको पासबुक पर मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करके अपने कंट्री को सेलेक्ट कर लेना है। मैं इंडिया को सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर मोबाइल नंबर डालना है। यहाँ पर वही मोबाइल नंबर डालना है जो आपके बैंक अकाउंट से रजिस्टर्ड है। अब आपको फैसिलिटी रिक्वायर्ड के सेक्शन में आना है और यहाँ पर क्लिक करके फुल ट्रांजैक्शन राइट्स को सेलेक्ट कर लेना है। अब आपको इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में डालना है और I agree पर क्लिक करना है। I agree पर क्लिक करने के बाद सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करेंगे आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा। ओटीपी यहाँ पर डालना है और कंफर्म पर क्लिक करना है। जैसे ही आप कंफर्म पर क्लिक करेंगे internet banking registration का पेज खुलकर आएगा। इस पेज में आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा। पहला option I have my ATM card online registration without branch visit. दूसरा option I do not have my ATM card activation by branch only. अगर आपके पास Atm card है तो आपको पहले वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। अगर आपके पास Atm card नहीं है तो दूसरे वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप दूसरे वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं तो आपको ब्रांच पर विजिट करना होगा। अगर आप पहले वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करते हैं तो आपको ब्रांच पर विजिट नहीं करना होगा। आप घर बैठे ही internet banking चालू कर सकते हैं। मैं पहले वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेता हूं। उसके बाद सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करेंगे नेक्स्ट पेज आएगा।
इस पेज में आपको Atm card का डिटेल्स देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर क्लिक करके कार्ड्स को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद कंफर्म पर क्लिक करना है। जैसे ही आप कंफर्म पर क्लिक करेंगे नेक्स्ट पेज आएगा। इस पेज में यहाँ पर नाम डालना है जो Atm card पर है। यहाँ पर Atm card का एक्सपायरी डेट डालना है जो कि आपको Atm card पर मिल जाएगा। डेट में आपको केवल मंथ और ईयर डालना है। यहाँ पर एटीएम पिन डालना है। आपको वही पिन डालना है जिस पिन का यूज करके आप एटीएम मशीन से पैसा निकालते हैं। उसके बाद इस कैप्चा कोड को यहाँ पर डालना है। तो चलिए मैं पूरा डिटेल्स फिल कर लेता हूँ। पूरा डिटेल्स फिल करने के बाद प्रोसीड पर क्लिक करना है। जैसे ही आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे नेक्स्ट पेज आएगा। यहाँ पर रेफरेंस नंबर देखने को मिल जाएगा, स्टेटस सक्सेस देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर लिखा देखने को मिलेगा your debit card validation is success. आपको कुछ सेकंड तक वेट करना है। इस पेज को आपको क्लोज नहीं करना है। ऑटोमेटिक आपको इस पेज पर रिडायरेक्ट करेगा। यहाँ पर यूज़र नेम डालना है। यूज़र नेम आपको कुछ इस फॉर्मेट में डालना है। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। यूज़र नेम डालने के बाद चेक यूज़र नेम अवेलेबिलिटी पर क्लिक करना है। अगर यूज़र नेम अवेलेबल होगा तो यहाँ पर लिखा आएगा यूज़र नेम अवेलेबल। अगर यूज़र नेम अवेलेबल नहीं होगा तो यहाँ पर दूसरा यूज़र नेम डालना है। जब यूज़र नेम अवेलेबल मिल जाएगा तो इस बॉक्स पर क्लिक करके सही का निशान लगा देना है। उसके बाद यहाँ पर पासवर्ड डालना है। पासवर्ड कुछ इस फॉर्मेट में डालना है, स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर फिर से वही पासवर्ड डालना है जो यहाँ पर डाले थे। पासवर्ड डालने के बाद सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करेंगे यहाँ पर लिखा आ जाएगा successfully registered for internet banking. दोस्तों, हम सक्सेसफुली internet banking के लिए रजिस्टर्ड हो चुके हैं। हमारा sbi internet banking चालू हो गया है। अब हम आपको दिखाते हैं sbi internet banking में लॉगिन कैसे करते हैं। आपको क्लोज पर क्लिक करना है। अब आपको फिर से इस पेज पर आना है। कंटिन्यू टू लॉगिन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही नेक्स्ट पेज आएगा। sbi internet banking का जो भी यूज़र नेम आप बनाए हैं यहाँ पर डालना है। यहाँ पर पासवर्ड डालना है। इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में डालना है और लॉगिन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा। ओटीपी यहाँ पर डालना है और सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करेंगे आप sbi internet banking में लॉगिन हो जाएंगे। यहाँ पर आपको अपना नाम देखने को मिल जाएगा। इस पेज के नीचे जब आप आएंगे तो प्रोफाइल पासवर्ड सेट करने को बोलेगा। प्रोफाइल पासवर्ड सेट करने को क्यों बोल रहा है चलिए बताता हूँ। जब आप internet banking से किसी को पैसा भेजेंगे तो प्रोफाइल पासवर्ड का ज़रूरत पड़ेगा, इसलिए प्रोफाइल पासवर्ड सेट करने को बोल रहा है।
यहाँ पर प्रोफाइल पासवर्ड डालना है। पासवर्ड कुछ इस फॉर्मेट में डालना है, पहला कैपिटल लेटर में, उसके बाद small letter, special character, number mix करके पासवर्ड बनाना है। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर फिर से वही पासवर्ड डालना है जो यहाँ पर डाले हैं। यहाँ पर आपको हिंट क्वेश्चन का सेक्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पर क्लिक करके किसी एक क्वेश्चन को सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ से मैं what is your favourite food को सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आंसर डालना है। आपका जो भी फेवरेट फूड है उसका नाम यहाँ पर डालना है। आप कोई भी नाम डाल सकते हैं। इस क्वेश्चन का ज़रूरत तब आपको पड़ेगा जब आप बाय चांस प्रोफाइल पासवर्ड भूल जाते हैं, तब इस क्वेश्चन और आंसर से आप अपना दूसरा प्रोफाइल पासवर्ड बना पाएंगे। यहाँ पर मैं अपना फेवरेट फूड डाल लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर प्लेस ऑफ बर्थ का नाम डालना है। आपका जन्म कहाँ पर हुआ है उस स्थान का नाम यहाँ पर डालना है। उसके बाद सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करेंगे यहाँ पर लिखा आ जाएगा your profile password has been set successfully. हमारा प्रोफाइल पासवर्ड सक्सेसफुल सेट हो गया है। अब हम S B I internet banking को यूज कर सकते हैं। Go to account summary page पर क्लिक करके अपने अकाउंट का बैलेंस देख सकते हैं। क्लिक here for balance पर क्लिक करना है। इतना करते ही यहाँ पर आपका बैलेंस आ जाएगा। सो दोस्तों, इस तरह से आप S B I internet banking चालू कर सकते हैं।